दोस्तों IPL 2024 के पहले मैच में ही, जो कि 22 तारीख को 22 मार्च को RCB और CSK के बीच खेला गया, उस पहले मैच में ही एक ऐसा रिकॉर्ड बन गया जो आज तक बना नहीं था। किंग कोहली ने एक ऐसा काम कर दिया जो आज तक कभी किसी भारतीय क्रिकेटर ने किया ही नहीं था। खबर पूरी बताएंगे, वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है Aaryaa Sports पर। देखिए, मैच बहुत इंटरेस्टिंग था। धोनी कप्तानी नहीं कर रहे थे, ऋतुराज गायकवाड़ कप्तानी कर रहे थे। टॉस हार कर फाफ डु प्लेसिस ने जो है, टॉस जीतकर फाफ डु प्लेसिस ने पहले बल्लेबाजी चुनी और ऋतुराज गायकवाड़ टॉस हार गए थे। लेकिन रिकॉर्ड बना विराट कोहली के मैदान पर आने के बाद। इस मैच से पहले विराट कोहली के जो टोटल रन्स थे टी ट्वेंटीज में वो थे ग्यारह हजार चौरानवे, लेकिन इस मैच में जैसे ही विराट कोहली ने 6 रन बनाए उनके नाम दर्ज हो गए T20 क्रिकेट में 12,000 रन। और ऐसा करने वाले विराट कोहली पहले बल्लेबाज बने। विराट कोहली ने पहले मैच की अपनी इस IPL 2024 की पहली पारी में 20 गेंदों में कुल 21 रन बनाए, लेकिन विराट कोहली अपने 12,000 T20 रन बनाने में कामयाब रहे। विराट से पहले यह रिकॉर्ड किसी भी भारतीय के नाम नहीं था। अब हम आपको लिस्ट दिखाते हैं कि विराट कोहली ने जो है कितनी पारियों में ये रन बनाए हैं और टॉप 5 टॉप 6 की जो लिस्ट है उसमें कौन-कौन से बल्लेबाज शामिल है। सबसे पहले बात करते हैं उन बल्लेबाजों की जिन्होंने T20 क्रिकेट में 12,000 से ज्यादा रन बनाए हों। लिस्ट में सबसे ऊपर नाम क्रिस गेल का है, 14,562 रन बना चुके हैं, वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी रहे हैं। इनके बाद नाम है Shoaib Malik का, 13,360 रन बना चुके हैं, पाकिस्तान के खिलाड़ी रहे हैं। तीसरे नंबर पर हैं वेस्ट इंडीज के Kieron Pollard, 12,900 रन बना चुके हैं। इनके बाद है इंग्लैंड के Alex Hales, 12,319 रन इन्होंने बनाए हैं। इनके बाद है ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर जिन्होंने 12,065 रन बनाए हैं। और अब लिस्ट में आ गए हैं किंग कोहली जिन्होंने ये 21 रनों की पारी के साथ 12,015 रन T20 क्रिकेट में अपने पूरे कर लिए हैं। अब जरा डालते हैं कि पारियां किसने कितनी ली 12,000 रन कंप्लीट करने के लिए T20 में। सबसे पहले नाम आता है यहां पर क्रिस गेल का। क्रिस गेल इस लिस्ट में भी टॉप पर हैं, 345 पारियों में यह कारनामा किया। उसके बाद विराट कोहली हैं, 360 पारियों में यह कारनामा किया। उसके बाद है डेविड वार्नर जिन्होंने 368 पारियां ली। उनके बाद Alex Hales है जिन्होंने 432 पारियां ली। उनके बाद है Shoaib Malik जिन्होंने 451 पारियां ली। और फिर है Kieron Pollard जिन्होंने 550 पारियां लेकर के 12,000 रनों का आंकड़ा छुआ था। विराट कोहली अपने आप में रन मशीन है, अपने आप में IPL के सबसे सफलतम खिलाड़ी हैं, क्योंकि IPL के बहुत सारे रिकॉर्ड उनके नाम हैं। चाहे सबसे ज्यादा प्लेयर ऑफ द मैच उनके नाम पर हो, क्योंकि 11 प्लेयर ऑफ द मैच ले चुके हैं, किसी और खिलाड़ी ने इतने प्लेयर ऑफ द मैच लिए नहीं। उनके बाद गौतम गंभीर का नाम है। चाहे एक सीजन में सबसे ज्यादा शतक बनाने की बात हो, 5 लगाए थे शतक 2016 में जब सनराइजर्स हैदराबाद ने ट्रॉफी जीती थी, तब विराट कोहली ने सबसे ज्यादा शतक लगाए थे। चाहे सबसे ज्यादा शतक का रिकॉर्ड हो एक सीजन में, वो भी विराट कोहली के नाम है। चाहे सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड हो, वो भी विराट कोहली के नाम है। तो विराट कोहली अपने आप में IPL में एक से एक रिकॉर्ड तोड़ते जा रहे हैं। और 2024 IPL की शुरुआत के पहले मैच में ही किंग कोहली ने यह बड़ा रिकॉर्ड बनाया जो आज तक किसी भी INDIAN ने नहीं बनाया था। कोई भी भारतीय क्रिकेटर, भारतीय मेंस क्रिकेटर इस लिस्ट में था नहीं। विराट कोहली पहले हैं इस लिस्ट में एंट्री करने वाले और क्रिस गेल के साथ दूसरे नंबर पर खड़े हैं सबसे कम पारियों में 12,000 रन T20 क्रिकेट में पूरा करने के लिए। तो विराट कोहली के बारे में आपकी क्या राय है? 12,000 रन कंप्लीट किए हैं, इसको लेकर के आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए और तमाम क्रिकेट की अपडेट्स के लिए, IPL की अपडेट्स के लिए आप बने रहिए Aaryaa Sports के साथ। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी को ऑल पर दबा लीजिए ताकि हर एक अपडेट आप तक पहुंच सके। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Aaryaa Sports। नमस्कार।